Hello friends, welcome you to your own study channel Ab Padhega India में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि platform वॉल्यूम टू का मॉडल टेस्ट पेपर हमारे चैनल द्वारा आप लोगों को प्रोवाइड का डिस्कशन आप लोगों को प्रोवाइड कराया जा रहा है। Hindi का मॉडल टेस्ट पेपर फर्स्ट का 50 क्वेश्चन का डिस्कशन ऑलरेडी हमने पहले वाले वीडियो में कर रखा है। आप अगर आप लोगों ने नहीं देखा है और हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं तो वो जाके प्लेलिस्ट से जाके वो आप देख सकते हैं। साथ ही अगर नए जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इसमें जीएस के भी सारे मॉडल टेस्ट पेपर आपको दिए जा रहे हैं, जिससे आप अपने जीएस की तैयारी कर सकते हैं। साथ ही साथ अपने एबिलिटी को भी चेक कर सकते हैं कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं तथा आपकी पोजीशन क्या है, क्योंकि यहाँ बहुत सारे स्टूडेंट्स जुड़े रहते हैं और वो अपना मार्क्स डालते हैं, जिससे आप अपने आप को जज कर सकते हैं कि हम कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। फिफ्टी क्वेश्चन ऑलरेडी हमने डिस्कस कर रखा है, तो नेक्स्ट फिफ्टी क्वेश्चन के लिए हम आगे बढ़ते हैं। ये फिफ्टी क्वेश्चन हमने कर रखा है, फिफ्टी वन से हम यहाँ देखते हैं। देखिए फिफ्टी वन क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है, इस सवाल का जवाब जो कोई भी शिक्षक दे सकता है वाक्य में, सॉरी, इस सवाल का जवाब तो कोई भी शिक्षक दे सकता है, वाक्य में आए भी तो शब्द है। तो यहाँ पे भी जो शब्द है, देखिए ऑप्शन देखिए, सर्वनाम। सर्वनाम क्या होता है? संज्ञा के बदले में जो आता है वो या, ये भी यहाँ पे संज्ञा के बदले में नहीं आ रहा है। दूसरा ऑप्शन है निपात। निपात किसको कहते हैं? वो अवयव जो किसी शब्द या पद के बाद जुड़कर उसके अर्थ में विशेष प्रकार का बल भर देते हैं उसे निपात कहते हैं। जैसे ही, भी, तो, तक, भर, केवल इत्यादि। ये सारे शब्द से जुड़ के जो शब्द के, जो शब्द का पर विशेष प्रकार का बल भर देते हैं अर्थ में, तो उन्हें हम निपात कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, निपात। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, वह थोड़ा बीमार है, इस शब्द में थोड़ा में कौन सा क्रिया विशेषण है? तो इसमें ऑप्शन नंबर ए देखिए, परिमाणवाचक। परिमाण मतलब नाप होता है, मतलब थोड़ा, कम, ये सब की अगर बात की जाए तो वो परिमाणवाचक में आता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, परिमाणवाचक। देखिए परिमाण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अगर हम बात करें तो क्रिया विशेषण की तो जो क्रिया विशेषण, जो शब्द क्रिया की विशेषता बतलाते हैं उन्हें हम क्रिया विशेषण कहते हैं। और अर्थ के आधार पर क्रिया विशेषण के चार प्रकार होते हैं, स्थानवाचक, कालवाचक, परिमाणवाचक और रीतिवाचक। स्थानवाचक में जैसे देखिए यहाँ, वहाँ, भीतर शब्द आते हैं तो वो स्थानवाचक हो गए। कालवाचक में आज, कल, अभी, तुरंत की बात की जाए तो ये कालवाचक में आएंगे। परिमाणवाचक में हो गया थोड़ा, बहुत, कम, जरा, जैसे अभी हमने बताया, तो ये हो गया आपका परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। और रीतिवाचक ऐसे वैसे जैसे यूज करते हैं तो वो हो गया आपका रीतिवाचक क्रिया विशेषण। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री।
देखिए, घोड़ा तेज भागता है, इस वाक्य में तेज व्याकरण की दृष्टि से क्या है? तेज भागना को बता रहा है, भागना को डिफाइन कर रहा है कि वो तेज भाग रहा है या स्लो भाग रहा है, मतलब क्रिया की भागना क्या है, क्रिया है, और क्रिया की विशेषता बता रहा है कि घोड़ा क्या है, तेज भागता है, मतलब वो तेज भाग रहा है, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, क्रिया विशेषण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्रिया विशेषण। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 54, वह गलत होने से ब्लैंक है डरती है, वाक्य में उचित क्रिया विशेषण शब्द लाएं। तो क्या होगा यहाँ पे देखिए ऑप्शन से देखते जाइए, वह गलत होने से तेज डरती है, नहीं। वह गलत होने से अचानक डरती है, नहीं। वो गलत होने से धीरे धीरे डरती है, नहीं। वो गलत होने से बहुत डरती है। तो यहाँ पे कौन सा क्रिया विशेषण यूज हो रहा है, ऑप्शन नंबर डी, बहुत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए 55, जब बच्चे को प्रकृति से दूर रखा जाता है, वाक्य में रेखांकित अंश में कौन सा कारण है? देखिए आप सभी जानते हैं कर्म कारक, अपादान कारक, संपादान कारक। तो आ, इसका अपादान कारक में देखिए होता क्या है कि जहां अलगाव की बात की जाती है उसे हम अपादान कारक कहते हैं। तो बच्चे प्रकृति से दूर हैं, मतलब प्रकृति से दूरी, अलगाव की बात की गई है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अपादान कारक। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी। पंडित दूध पीता है, इस वाक्य में कारक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कर्ता और कर्म कारक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 57, मृत्युंजय पद में कौन सा समास है? तो यहाँ देखिए कि मृत्युंजय जिस समास के पद में कोई पद प्रधान नहीं होता है, दोनों पद मिलकर किसी तीसरे शब्द की ओर संकेत करते हैं, वैसे पद को बहुव्रीहि समास कहते हैं। और देखिए मृत्युंजय, मृत्यु को जीतने वाला, तो ये क्या है, इसमें कोई भी पद प्रधान नहीं है, लेकिन इस मृत्यु को जीतने वाला कौन है, शंकर। तो ये तीसरे पद को प्रधान बना रहा है, तीसरे पद की ओर संकेत कर रहा है, तो ये क्या हो जाएगा आपका बहुव्रीहि समास। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 58 देखिए, गौशाला में कौन सा समास है? गौशाला मतलब गौ के रह, गौ के लिए शाला। तो जिस समास में बाद का अथवा उत्तर पद प्रधान होता है तथा दोनों पदों के बीच का कारण चिन्ह लुप्त हो जाता है तो वो समास तत्पुरुष समास कहते हैं। गौ भी प्रधान है, शाला भी प्रधान है, गौ के लिए शाला, और ये बीच का जो पद हो गया गौ के लिए वो लुप्त हो गया और गौशाला बना, तो ये ऐसे समास को हम तत्पुरुष समास कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 59, देशभक्ति में कौन सा समास है? देशभक्ति मतलब देश की भक्ति, तो ये भी देश और भक्ति दोनों पद क्या है, प्रधान है, बट की जो देश की भक्ति है की लुप्त होगा, तो ये हो जाएगा आपका तत्पुरुष समास। तो 59 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तत्पुरुष समास। अब देखिए 60, चौराहा में कौन सा समास है? तो आप सभी जानते हैं दिग्गु समास होता है, है जिस पद में जिस समस्त पद का पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण हो उसे दिग्गु समास कहते हैं। जैसे आपका हो जाएगा यहाँ क्या है, चौराहा मतलब चौ चार को डिफाइन कर रहा है, चौ जिसमें चौर चार रास्ते हैं उसे ही हम क्या कहते हैं, चौराहा कहते हैं। तो ये आपका क्या हो जाएगा, दशानन, जिसके दस ये हैं, तो ये आपका क्या हो जाएगा, आपका दिग्गु समास हो जाएगा। त्रिभुज जिसके तीन भुज है, चतुर्भुज जिसके चार भुज हैं, तो ये सारे आपके क्या हो जाएंगे, दिग्गु समास में आएंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 61, तो पर बारो उर्वशी सुनी राधिके सुजान, तू मोहन की उर्वशी हवे उर्वशी समान। इसमें इस अवतरण में कौन सा अलंकार है ये पूछा गया है। तो इसमें कौन सा अलंकार है, यमक अलंकार है। यहाँ शब्दों की आवृत्ति बार बार हो रही है। यमक अलंकार कहते हैं किसको, शब्दों की आवृत्ति जहाँ एक शब्द से अधिक बार प्रयुक्त हो और उसके अर्थ अलग अलग हो तो वो क्या होते हैं, यमक अलंकार होते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यमक अलंकार। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 62, मुदित महीपति मंदिर आए, सेवक सचिव सुमन बुलाए, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुप्रास अलंकार। तो अनुप्रास अलंकार किसको कहते हैं? इसकी पहचान व्यंजनों व्यंजन वर्णों की आवृत्ति से हो रही है। जैसे म वर्ण की आवृत्ति हो रही है, मुदित महीपति मंदिर आए, <coughs> सॉरी, सेवक सचिव सुमंत, स वर्ण की आवृत्ति हो रही है, तो यहाँ पे अलंकार होगा अनुप्रास अलंकार होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए next question, question number 63, चरण धारत चिंता करत चित, चितवत चारू ओर, सुबरन को ढूंढत फिरत कभी व्यभिचारी चोर। तो इसमें पूछ रहा आपको कि कौन सा अलंकार है, तो यहाँ आपका अलंकार हो जाएगा श्लेष अलंकार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। यहाँ देखिए, यहाँ सुबरन का प्रयोग एक बार किया गया है, किंतु पंक्ति में प्रयुक्त सुबरन शब्द के तीन अर्थ हैं। कवि के संदर्भ में सुबरन का अर्थ अच्छे शब्द से है, व्यभिचारी के संदर्भ में सुबरन का अर्थ सुंदर बर से है, और चोर के संदर्भ में सुवर्ण का अर्थ सोना से है। तो एक ही शब्द का प्रयोग हो जिसके अर्थ अनेक हो तो वैसे अलंकार को हम श्लेष अलंकार कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्सटी फोर, उस काल मारे क्रोध के तनु काप तनु कांपने उनका लगा, मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जागा। तो इसमें कौन पूछ रहा है कि इसमें कौन इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। उपमेय में उपमान का संदेह बोधक हो। जैसे हम कह रहा है मानो हवा के जोर से, जहाँ पे मानो, जानो, मनहु, ये सब शब्द यूज होते हैं, वहां पे आपको उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। यहाँ यहाँ बोल रहा है मानो हवा के जोर से, मतलब कि वो काल क्रोध में ऐसे कांप रहा है जैसे हवा के जोर से सोता हुआ सागर कांपता है। तो यहाँ पे आपका अलंकार हो जाएगा उत्प्रेक्षा, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी फाइव। सिक्सटी फाइव क्या कह रहा है? वह तुम्हारा साथ दे या ना दे मैं दूंगा। इसमें कौन सा वाक्य है? तो इसमें ये संयुक्त वाक्य है, दो वाक्य को देखिए जोड़ा हुआ, वह तुम्हारा साथ दे या से जोड़ा हुआ, या ना दे मैं दूंगा। तो जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक सरल वाक्यों योजकों को वाक्यों को जोड़कर जुड़े हों उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। जैसे अगर वैसे और एवं तथा या अथवा इसलिए से जुड़ जुड़े होते हैं दो सरल वाक्य और उससे मिल के वाक्य बनाते हैं तो वो संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सिक्सटी सिक्स, मैं नहीं जानता कि रात में वह कब भाग्य निकल भाग निकला। तो देखिए यहाँ भी है मैं नहीं जानता, एक वाक्य सरल वाक्य हो गया, रात में वह कब भाग निकला दूसरा है, इन दोनों को कनेक्ट कर रहा है की से हम जोड़ रहे हैं, तो ये क्या हो गया आपका संयुक्त वाक्य है। अभी हमने पढ़ा कि संयुक्त वाक्य दो सरल वाक्यों से जुड़ के बना हुआ होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, सुनने के लिए पुराना भूलना भी जरूरी है, वाक्य में कौन सा, ये इसमें कौन सा वाक्य है? तो ये हो जाएगा आपका, इसका सही आंसर हो जाएगा बी, विधानवाचक। जिन वाक्यों में क्रिया के करने या होने की सूचना मिले उन्हें विधानवाचक कहते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण बल की खोज की, वाक्य को वाक्य को कर्म वाक्य में बदलिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, न्यूटन के द्वारा गुरुत्वाकर्षण बल की खोज की गई। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी नाइन, दाता शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो दाता का स्त्रीलिंग हो जाएगा दात्री, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए अध्यापक शब्द का स्त्रीलिंग पूछ रहा है तो क्या हो जाएगा? अध्यापिका, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए सेवेंटी वन क्वेश्चन कर रहा है अवर शब्दों का विलोम, तो अवर का विलोम क्या होता है? प्रवर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, झीना का विलोम शब्द क्या है? तो इसका हो जाएगा गाढ़ा। झीना मतलब पतला, झिलझिला सा हुआ वो, और गाढ़ा उसका विलोम शब्द हो गया, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी थ्री, जीवन दायिनी का विलोम है, तो देखिए प्राण धातनी, ये तो और समान ही हो गया, इसका उल्टा शब्द हो जाएगा विलोम शब्द जीवन प्रदायिनी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन, समास, समष्टि का विलोम शब्द होगा, तो इसका हो जाएगा व्यष्टि, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए निम्नलिखित विलोम शब्दों में युग्मों, युग्मों में से कौन सा शब्द सही नहीं है? तो देखिए प्रसारण का संकुचन मतलब फैलाव का संकुचन हो गया, सिकुड़ना, ओजस्वी का निस्तेज, ये भी सही है आपका। ऑप्शन नंबर सी विज्ञ का सविज्ञ, ये गलत है, तो इसका पूछ रहा कौन सा सही नहीं है, तो नहीं सही है ऑप्शन नंबर सी। देहाती का शहरी आप सभी जानते हैं, ये तो इजी है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, व्योम शब्द का समानार्थक शब्द है। व्योम क्या है? व्योम मतलब आकाश, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, अंबु शब्द का समानार्थक रूप निम्न में से कौन सा है? तो ये हो जाएगा अंबु मतलब क्या होता है? जल, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, जानवी शब्द का समानार्थक निम्नलिखित में से चुनिए, तो ये हो जाएगा जहन्नुम, नहीं जहन्नुम मतलब तो नर्क होता है, बी है जानने वाली, मतलब जानवी मतलब जानने वाली, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं सेवेंटी नाइन, अश्व का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन नहीं है? अश्व मतलब घोड़ा, पर्यायवाची शब्द है घोटक। हबे कटक, कटक मीन्स होता है सेना या फौज, तो इस, ये अश्व का पर्यायवाची शब्द नहीं है, है भी आपका अश्व मतलब ही घोड़ा ही होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एटी, कौन सा शब्द कामदेव का पर्याय नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अरविंद।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 81, निम्न में से कौन सा बरित का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अंबुज। बाकी सब मेघ, घन और प्रयोद ये सारे बादल के ही पर्यायवाची शब्द हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अंबुज। और ऑप्शन, सही आंसर ऑप्शन कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर डी। आप देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 82, जो पराजित ना किया जा सके अपराजय, इसका तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत अधिक परिश्रमी व्यक्ति मतलब वो कर्मठ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 84, जो तर्क द्वारा माना, जो तर्क द्वारा माना जा चुका हो उसे क्या कहते हैं? तर्क सम्मत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Question number 85 क्या कह रहा है? ऐसा पुष्प जो अभी विकसित नहीं हुआ है, तो वो क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मुकुल। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 86, दोनों दोस्त एक और जाकर न जाने क्या खिचड़ी पका रहे हैं। इसमें आपको पूछ रहा है मुहावरे का अर्थ पूछ रहा है, खिचड़ी पका रहे हैं का, तो ये क्या हो जाएगा? गुप्त सलाह करना, कार्य करना तो ये नहीं, गुप्त सलाह कर रहे थे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 87, राहुल ने तो आग में घी डालने का काम किया, तो इसका सही आंसर क्या होगा? खुशी मनाना बिल्कुल भी नहीं, आग में घी डालना का क्या होता है? किसी को हम उत्तेजित करना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उत्तेजित करना। अब देखिए 88, पुत्र के यश का समाचार सुनकर पिता की छाती गज भर की हो गई, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर गज भर की हो गई मतलब उत्साह से भर गई, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 89, अपन ठीक रास्ते पर है व्यक्ति में अशुद्धि, तो ये अपन नहीं, कौन, कौन सा अशुद्धि है? तो ये देखिए सर्वनाम की जगह पे यहाँ पे अपन नहीं होना चाहिए, तो ये आपका हो जाएगा अशुद्धि क्या है? सर्वनाम संबंधी इसमें अशुद्धि है। निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी कौन सी है? तो यहाँ पे देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये छत्रपति। देखिए क्वेश्चन नंबर 91, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 92, शुद्ध वर्तनी किस शब्द की है यहाँ पे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा देखिए कौतूहल, कौतूहल होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए नीचे आपको गद्यांश, गद्यांश दिए हुए हैं, इसे पढ़ के आप आंसर करना है, तो ये मैं डिस्कस नहीं कर रही हूँ। तो यहाँ हमने 51 टू 92 क्वेश्चन नंबर तक हमने डिस्कस कर लिया है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही जीएस का वीडियो देखने के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट से जाकर प्लेटफॉर्म वॉल्यूम 2 का मॉडल टेस्ट पेपर जीएस का आप जाके देख सकते हैं। Thanks for watching.